25,000 का OnePlus Nord C4 बेटर है 27,000 के Samsung M55 से पर बैटरी लाइफ किसकी बेटर है, कैमरा किसका बेटर है और क्या OnePlus की डिस्पले इस बार Samsung से भी अच्छी है सबसे पहरे शुरुआत करते हैं दोनों के कैमरास से तो दोनों के कैमरास देखने में तो सेम लगते हैं दोनों का ही मेल लेंस 50MP का है और दोनों से भी बहुत बड़ी अफोटोस आती हैं और दोनों के अंदर ही OIS भी है तो वीडियो वगरा भी एकदम स्टेवल बनती हैं और दूसरा कैमरा है 8MP का अल्टरावेट वो भी दोनों के अंदर सेम ही है लेकिन जो OnePlus का अल्टरावेट कैमरा है न उसके अंदर डीटेल्स बहुत कमाती है लेकिन अब आता है दोनों के कैमराज में फरक OnePlus में तीसरा कैमरा ही नहीं और Samsung के अंदर तीसरा कैमरा है 2MP का Macro यह होके भी ना होने के बराबर है तो दोनों फोन्स के रियर कैमरा सेटप से बहुत बढ़ी है फोटोस आती है लेकिन Samsung हलका सा बेटर है अब आ जाते हैं दोनों के फ्रंट कैमरा पे तो OnePlus के अंदर है 16MP का फ्रंट कैमरा और Samsung के अंदर 50MP का और दोनों से ही selfies बहुत बढ़ी आती है लेकिन क्योंकि Samsung का 50MP का है तो उसके अंदर डीटेल्स next level आती है तो कैमरा के अंदर तो Samsung जीत गया लेकिन अब आ जाते हैं ऐसी चीज़ पे जहांबे Samsung हलका सा पीछे है पर्फॉर्मेंस में OnePlus और Samsung दोनों फोन्स के अंदर ही सेम कंपनी का प्रोसेसर है बस वड़ा की है कि OnePlus का बिल्कुल लेटेस्ट वाला मॉडल है और Samsung के अंदर तीन साल कुराना और OnePlus के अंदर पर्फॉर्मेंस बहुत बेटर मिलती है चाहे आप रोज मरना के भी काम करो चाहे गेमिंग भी और Benchmarks भी यही कहते हैं कि OnePlus का प्रोसेसर जादा ताकतवर है तीन साल के अंदर प्रोसेसर तो इतना इंप्रूव हो गया लेकिन RCB वहीं की वहीं है और हीटिंग इशू दोनों फोन के अंदर ही बिल्कुल नहीं है तो अगर आप डेली लाइफ के लिए कोई फोन ले रहे हो मग चलो OnePlus के अंदर जादा मजा आएगा और दोनों के अंदर ही इन डिस्प्ले फिंग अपिट स्कैनर है जो बहुत अच्छे से काम करता है लेकिन OnePlus में IP54 की रेटिंग है जिससे वो मिटी और थोड़े बहुत पानी सबच जाएगा लेकिन Samsung के अंदर कोई IP रेटिंग नहीं है तो उसे तो आपको खुली समाल के रखना पड़ेगा उपर से OnePlus के front glass में है Panda glass की production जो काफी अच्छी है अगर गलती से phone कभी आपके हाथ से गिर भी गिया तो तूटने के chances बहुत कम है लेकिन Samsung के front में कौन सी glass की production है ये Samsung ने अभी तक कहीं भी नहीं बताया हुआ और कोई चीज तभी चुपाई जाती है जब डाल में कुछ काला हो पर OnePlus के अंदर एक बहुत important चीज मिसिंग है इनका alerts लेटर अब Samsung की पहचान तो इनका one ही हुआ है OnePlus वाले भी अपनी पहचान बिखेर दे तो बहुत अच्छा लगता और display इन phones की थोड़ी अतरंगी है दोनों phones की display का size तो बिल्कुल सेम है तो चाहे आप movies देखो चाहे अच्छी अच्छी YouTube वीडियो आपको बहुत मजाएगा साथी में दोनों का resolution भी बिल्कुल सेम है तो बिल्कुल high quality में देखेगा सक कुछ और Samsung की speciality है भाई इनकी super AMOLED display तो Samsung M55 के अंदर colors बहुत कमाल के आते हैं और OnePlus भी कोई पीछे नहीं है भाई उसके अंदर भी AMOLED display मिलती है लेकिन कभी अगर आपके आसपास बारिश हो रही है और अगर आपको phone चलाना है तो OnePlus एकदम अराम से चल जाएगा क्योंकि उसकंद रहा है Aqua Touch feature जिसकी मदद से आपकी display फरक कर लेगी कि पानी कौन सा है और आपकी उंगली कौन सी है इनके 120Hz के refresh rate के साथ और अगर आपको ऐसा phone चीए जिसकी battery इतनी बड़ी हो कि वो पूरा दिन चल वी जाए और चार्ज होने में फटाफट चार्ज हो जाए तो इस मामले में OnePlus का कोई जवाब भी नहीं है चुकि OnePlus के अंदर जादा बड़ी battery मिलती है और Samsung से comparison में वो कम से कम एक से डेट घंटा जाना चलेगा और साथी में Samsung के अंदर maximum 45W का चार्जिंग सबोटा है और OnePlus के अंदर पूरा 100W का और Samsung 0 से 100% फुल चार्ज हो राता है एक घंटे के अंदर वही पर OnePlus 1 गंटा भी नहीं लेता 45 मिनट भी नहीं लेता सिर्फ 30 मिनट लगते हैं उसको 0 से 100% पहुचने में तो पूरा दिन फॉन चलाओ और जब नहाने जारे हो तो फॉन को चार्जिंग पे लगा दो अब तो गर्मी आ गई है अब तो नहाते होगे और साथ में OnePlus के डब्य के अंदर ही आको 100W का चार्जर मिलेगा वही पर Samsung की चार्जिंग भी स्लो है और साथ में चार्जर भी नहीं देते और तो और OnePlus वाले अपने फोन के साथ ही बहुत ही बड़ी हा क्वालिटी का फोन का कवर भी देते हैं और अब इतनी चीज़ों में OnePlus आगे निकल गया है तो Samsung कहीं तो बाजी मारेगा तो Samsung का User Interface है One UI वही पर OnePlus का एक Color OS और दोनों चलाने में बहुत सही लगते हैं लेकिन Samsung एक चीज़ के अंदर आगे है तो एक चीज़ के अंदर पीछे भी है आगे है अपडेट्स के मामले में जहांबे OnePlus को सिर्फ 2 साल की Android अपडेट्स मिलेंगी वही पर Samsung 4 साल की दे रहा है तो Samsung के अंदर आपको 2 और साल तक एकदम latest features मिलते रहेंगे और साथ में Samsung देता है 5 साल की security patches जो OnePlus के अंदर सिर्फ 3 साल के है तो अपडेट्स के मामले में तो Samsung बहुत आगे है लेकिन जिस चीज में पीछे है वो है bloatware bloatware मतलब फालतू की ads, फालतू की apps जो Samsung के अंदर बहुत जादा है ऐसा नहीं है कि यह सब OnePlus के अंदर नहीं है लेकिन Samsung के अंदर तो kilo gaze आप से है और OnePlus के अंदर 4-5 फालतू apps है वही पर Samsung के अंदर तो पूरी list बन जाएगी फालतू apps की तो आपको 2000 रुपे जारा खर्च करके Samsung लेने चाहिए या फिर 2000 बचाके OnePlus Samsung obviously काफी सरी चीजों में आगे है जैसे की camera में, user interface में लेकिन OnePlus आगे है performance में, display में और battery में तो बहुत जादा तो अगर आप एक ऐसे user हो, जिसको एक complete phone चीए जो gaming भी टॉप की करा दे, camera भी decent हो और battery तो कमाल की हो, तो OnePlus आपके लिए बहुत बड़ी option है लेकिन अगर आप एक ऐसे user हो, जिसे camera एकदम best चीए और Samsung lover हो, तो One UI भी चीए तो आप Samsung M55 लेलो